मेरे जीवन का उद्देश्य जैसलमेर की प्रजा को जीवित, जागृत और स्वतंत्र बनाना है। आज वहाँ एक व्यक्ति जो निरंकुश सत्ता कायम है और उसकी दमन नीति से जो प्रजा स्वाभिमानहीन होकर दुर्दशा का जीवन बिता रही है, उसके ऊपर अनेक प्रकार के अत्याचार होते हैं, लेकिन वो उप तक नहीं कर सकती। इस दुर्दशा का संस्मरण करके मैं कांप उठता हूँ। मैं इस दुर्दशा का अंत करने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगाता हूँ। ये कथन कहने वाले थे सागरमल गोपा जी। और आज हम देखने वाले हैं सागरमल गोपा जी के ही बारे में। तो इनके वक्तव्य को समझते ही आप समझ गए होंगे कि इनके अंदर अपनी मातृभूमि के लिए क्या करने का जज्बा इनके अंदर था, किस तरीके से अन्यायों को प्रतिकार करने का जज्बा था। और आज देखेंगे हम ऐसी क्रूरता की एक कहानी जिसके द्वारा आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपको आज, आप और हम सबको आप जो आज़ादी मिली है वो आज़ादी इतनी सस्ती नहीं है। उसमें सागरमल गोपा जैसे सैकड़ों की संख्या में ऐसे क्रांतिकारी वीरों ने अपने जीवन की बलिदान देने के बावजूद हमें प्राप्त हुई है। तो इनकी रक्षा करना हमारा वर्तमान में परम कर्तव्य है। तो देखते हैं अब इसको विस्तार से। इससे पहले आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। तो जैसलमेर के अंदर जन जागृति लाने का सर्वप्रथम श्रेय किसको है? सागरमल गोपा जी को। बहुत ही महत्वपूर्ण कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से भी। अब देखते हैं इनके बारे में अब होता क्या है। 1940 में इन्होंने क्या किया, जैसलमेर का गुंडा राज नामक पुस्तक छपवा करके क्या की, वितरित की। ये सब आगे बढ़ने से थोड़ा सा इनके जीवन से मैं आपसे परिचित करवा देता हूँ। सागरमल गोपा जी जिनका जन्म तीन नवंबर तीन नवंबर उन्नीस सौ ईस्वी को हुआ था। इनके पिताजी का नाम था अखेराज जी। अखेराज जी बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे और राज्य के यहाँ पर बहुत ही अच्छे पद पर थे, यहाँ पर नौकरी किया करते थे। लेकिन जो इनका बेटा था यानी सागरमल गोपा के अंदर जो भावनाएं थी वो अपने देश के लिए क्या थी, कुछ कर गुजरने की थी। वहाँ यहाँ के उस समय के जो महारावल थे जवाहर सिंह, उनके अत्याचारों से क्या होता था, इनका हृदय कसोट जाता था।
तो इसी कसोट के कारण इनको अपना ये राज्य छोड़ना पड़ा। अपना राज्य छोड़ करके, सब कुछ यहाँ का छोड़ करके दूसरी जगह, यानी कहाँ पर जाना पड़ा इनको? नागपुर जाना पड़ा। क्यों जाना पड़ा? इसका कारण था कि इन्होंने एक पुस्तक छपवाई थी, इस पुस्तक का नाम था जैसलमेर का गुंडा राज, जिसमें यहाँ के जो महारावल थे, उस महारावल के जो कार्य थे, उन कार्यों का क्या किया था, इस पुस्तक के अंदर भंडाफोड़ किया गया था। इस भंडाफोड़ से यहाँ का जो महारावल है वो महारावल बड़ा ही क्या हो गया था, क्रोधित हो गया था। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, इसके अलावा इन्होंने एक और पुस्तक भी लिखी थी जिसका नाम था रघुनाथ सिंह का मुकदमा। तो इस महारावल ने क्या किया, इस घटना के कारण इनको निर्वाचित कर दिया और निर्वाचित होकर के यहाँ से सब कुछ छोड़ करके इनको कहाँ जाना पड़ा, नागपुर जाना पड़ा। यानी अपना घर परिवार सब कुछ लेकर के जो सागरमल गोपा जी हैं वो यहाँ से क्या किए, वहाँ चले गए। हालाँकि इससे पहले इनके पिताजी जो अखेराज जी है, उन्होंने भी इस बारे में अपने बच्चों को कह दिया था कि उसकी अगर राय मानो तो कभी भी जैसलमेर स्टेट के अंदर क्या करना, नौकरी मत करना। यानी इन्होंने नौकरी की थी, ये महारावल के साथ भी थे, दिल्ली दरबार भी गए, आबू भी गए, सब जगह गए। इन परिस्थितियों को देख करके अपने बच्चों को यही सलाह दे दी। जब यहाँ से निर्वाचित किया तो ये सागरमल गोपा जी अपने परिवार सहित जैसलमेर छोड़ करके नागपुर में चले गए और वहाँ पर अपने जीवन यापन की क्या की, नए तरीके से वहाँ खोज बार की। ठीक है, अब इधर क्या होता है, 1941 के अंदर इनके पिताजी अखेराज जी की क्या होती है, मृत्यु हो जाती है। अब देखो इनके जो पिताजी की मृत्यु के बाद यहाँ पर ये जैसलमेर के अंदर आना चाहते थे, लेकिन आ कैसे पाते, क्योंकि इनको निर्वाचित कर दिया। यहाँ आने पर क्या था, महारावल द्वारा इनको गिरफ्तार करके इनको सजा देने की डर था। इसी कारण इनके जो शुभचिंतक थे उन्होंने क्या कहा, आप नहीं आइए यहाँ। लेकिन सागरमल गोपा जी ने यह माना कि अगर वो जैसलमेर नहीं गए, है ना, इनके मित्रों ने तो मना किया लेकिन फिर भी उन्होंने कहा नहीं गए तो उनकी कायरता लगेगी। तो इसके लिए उस समय इन्होंने क्या किया था, तत्कालीन जो पॉलिटिकल एजेंट थे उनसे मिले, है ना। तो, तो तत्कालीन जो पॉलिटिकल एजेंट थे कौन, ए ए एस एलिगटन, उनको लिखा जो उस समय जोधपुर, जैसलमेर और अजमेर इन तीनों के एक ही पॉलिटिकल एजेंट हुआ करते थे। उनसे जाकर के सागरमल गोपा जी जोधपुर के अंदर मिले और जोधपुर के अंदर उनसे जाकर के कहा कि भाई उनके पिताजी का जो देहांत वो वहाँ जाना चाहते हैं, लेकिन जैसलमेर के महारावल वहाँ जाने पर उनके साथ क्या करेंगे, दुर्व्यवहार करेंगे। तो इस संबंध में जैसलमेर के महारावल ने रेजिडेंट, जो रेजिडेंट थे, उन्होंने क्या किया, सॉरी अपने ये दोबारा सुन लो।
जो यहाँ के जो अंग्रेज रेजिडेंट थे उन्होंने जैसलमेर के जो दीवान थे उन दीवान को लेटर लिखा और लेटर लिख करके फिर उस लेटर को पहले तो जबानी रूप से सागरमल गोपा को कहा, फिर लिखित रूप से आदेश जो वहाँ के दीवान द्वारा लिखा गया था रेजिडेंट को, वो लिखा करके कहा कि आप जैसलमेर जा सकते हैं, आपके साथ में किसी प्रकार का दुर्व्यवहार यानी अभद्र व्यवहार नहीं किया जाएगा। और साथ में सागरमल गोपा को यहाँ का जो रेजिडेंट उस समय का था एलिगेटन, उसने बताया कि वहाँ के दीवान ने मुझे ये सूचना दी है कि आपके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं है और आप जैसलमेर जाओ, वहाँ का दरबार आपके साथ किसी प्रकार का दुर्व्यवहार नहीं करेगा। तो ये सारी बात, लेकिन ये सब क्या था, एक षड्यंत्र था, उनको फंसाने का षड्यंत्र था। और इस षड्यंत्र का पता तभी चला जब सागरमल गोपा जी जैसलमेर पहुँचे। वहाँ पहुँचते ही क्या कर लिया उनको, हालांकि पहुँचते समय नहीं, वहाँ से वो क्या करते थे, वापस जब लौटना चाहते थे जैसलमेर से, यानी 25 मई को, 25 मई 1941 को, यहाँ लिख देता हूँ डेट, 25 मई 1941 को जब वो जैसलमेर छोड़ने वाले थे, उसी दरमियान उनको क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया, है ना। और गिरफ्तार करके उनको फिर क्या डाल दिया गया, जैसलमेर की जो जेल थी वहाँ पर डाल दिया। और वहीं उनके साथ में फिर वो अमानवीय बर्ताव शुरू हुआ जिसकी कोई कल्पना ही नहीं कर सकता। यानी अब उनके क्या होती है, नारकीय जीवन की शुरुआत होती है, है ना। लेकिन इन सारे कष्टों को ये झेलते रहे और झेलते हुए ही क्या हो गए, अपने प्राणों की इन्होंने क्या लगा दी, बाजी लगा दी थी। लेकिन फिर भी क्या किया उन्होंने, अपना जो इनके सामने क्या किया, समर्पण नहीं किया। तो यहाँ पर उनको क्या किया, कठोर कारावास की सज़ा दी गई, यानी अलग-अलग मुकदमों के अंदर उनको पकड़ करके तीन-तीन वर्ष की सज़ा दी गई। और फिर इसके अलावा भी इनको क्या किया गया था, जो कुछ ढाई सौ ढाई सौ रुपये करके इनके ऊपर क्या चलाए गए, जुर्माना भी लगा गया, नहीं डालने पर जुर्माना छः छः महीने की और सज़ा थी। तो यहाँ प्रारंभ के अंदर इनको एक साल तक इनको तो काल कोठरी के अंदर रखा गया था और दूसरे साल इनको भंगी का काम करवाया और ऐसी ऐसी यातनाएं दी इनको जिनको सुन करके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो जेल में इनके द्वारा इनके ऊपर जो अमानवीय व्यवहार किया जाता था, इनके बारे में इस समय उसमें जोधपुर के प्रमुख नेता थे जय नारायण व्यास, इनको पत्र भेजा। अब जब इनको पत्र भेजा तो जय नारायण व्यास जी ने ये 8 मार्च 1946 को इसके बाबत एक पत्र पॉलिटिकल एजेंट से भेजा और उनसे अनुरोध किया कि जैसलमेर जाकर के वो वस्तु स्थिति का अध्ययन करें और क्या करें, वो उन सागरमल गोपा जी के साथ में जो अत्याचार हो रहा उनका क्या करें, बचाव करें, क्योंकि आपके आश्वासन पर गया, लेकिन वहाँ जाने के बाद में उनके साथ क्या हो रहे हैं, अमानवीय बर्ताव हो रहे। तो जिस जो यहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे उन्होंने आश्वासन दिया कि वो जाएँगे और जाकर के इस सारे मामले को क्या करेंगे, देखेंगे। इसके लिए उन्होंने क्या किया था, 6 अप्रैल 1946 का दिन निश्चित किया था। लेकिन ये बात जब तक वहाँ आती है, वहाँ ये जाते तो उनकी जैसलमेर के महारावल की जो खुरापात, उनका बंडाफोड़ होता। तो इससे पहले ही इसको समाप्त करने का निश्चय जैसलमेर के महारावल ने कर लिया था। और ये बात थी 3 अप्रैल 1942 को, जब जेल के अंदर ही सागरमल गोपा जी को जलाकर मार दिया गया। एक जो पुलिस अधिकारी था, गुमान सिंह नाम था जिसका, उस गुमान सिंह ने जेल के अंदर क्या कर दिया, इन पर जो केरोसिन है डाल करके उनको क्या कर दिया, जला दिया गया था। हालाँकि इसको बाद में इन्होंने नगर के अंदर ये बात फैला दी कि सागरमल गोपा ने खुद को क्या लगा दिया है। अब उसके हाथ पैर तो बेड़ियों से जकड़े हुए, रस्सा बंदा कैसे लगा सकता है अपने खुद को आग, लेकिन ये लगा दी। और इसके बाद में इनका इलाज नहीं करवाया गया, है ना, यानी दिन भर वो वहीं तड़पते ही रहे जेल के अंदर, यहाँ तक कि उनकी बेड़ियाँ भी नहीं खोली गई। और फिर शाम को जब अंधेरा होने के बाद चुपके से इनको खाट पर जो डाल करके अस्पताल ले गए, और अस्पताल लेने के बाद भी उनको कोई इलाज नहीं किया, वहाँ वो कराते ही रहे, है ना, चिल्लाते ही रहे, कोई प्रकार का उनको इलाज नहीं किया गया। तब उनको 4 अप्रैल को, है ना, दिन को लगभग 10 बजे के आसपास उनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी हॉस्पिटल के अंदर ही। बाद में उनकी पत्नी के ज़्यादा उनकी तड़प देखने के बाद उनकी पत्नी एक डॉक्टर को लेकर आई और उसने इंजेक्शन लगाया। इंजेक्शन लगाते ही इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो इस तरीके से इस घटना से वहाँ का जो जैसलमेर का जो जनमानस है उसको क्या कर दिया, झकझोर दिया। और वहाँ पर इस निरंकुश शासन का क्या होने लगा, विरोध होने लगा। लोगों ने बड़ी मात्रा के अंदर क्या लगा दिया, जुलूस निकाल दिया और सभी जगह सागरमल गोपा की जय हो, पुलिस अफसर गुमान सिंह मुर्दाबाद, इंकलाब जिंदाबाद जैसे क्या किए गए, नारे लगा दिए गए। और हालाँकि इसके बाद भी वहाँ जन जागृति का कार्य चलता ही रहा, यहाँ तक कि लोगों ने खून का बदला खून के नारे भी दीवारों के ऊपर लगाए। और बाद में जाकर के जैसलमेर के अंदर क्या हुआ, अनंत गोतवा प्रजामंडल के नेतृत्व में ही क्या हुआ था, आज़ादी का सूरज उगा था, जो हम क्या पढ़ेंगे इससे आगे वाले अगले पार्ट के अंदर हम देखेंगे।